हेलो बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल कक्षा गणित में। बच्चों हम लोग आज पढ़ेंगे प्रतिस्थापन द्वारा समाकलन। प्रतिस्थापन द्वारा समाकलन का मतलब है कि आपको कोई एक फलन इस प्रकार से दिया जाएगा जिसका कि समाकलन, देखो हम हम पहले उसका टाइप समझें कि किस प्रकार के समाकलन के प्रश्न मिलते हैं, तब हमें वहां पर हमें प्रतिस्थापन करना होता है। देखो यहां पर हो सकता है कि आपको एक फलन यहां पर दिया जाए, एक फलन यहां पर ऐसे दिया जाए, मान लेते हैं साइन एक्स, और एक दूसरा फलन कोई दिया जाए, मान लेते हैं कॉस एक्स और इंटू डी एक्स। इस प्रकार से लिखा हुआ है कि यहां पर ये एक फलन लिखा है, एक दूसरा फलन लिखा है, तो यहां पर दो फलनों के गुणनफल के रूप में भी हमें सवाल मिल सकता है। यहां पर ऐसे भी मिल सकता है कि अगर एक फलन ऊपर अंश में लिखा है, नीचे हर में लिखा है, ऐसे भी कभी फलन हमें दिए जा सकते हैं कि एक अंश में और एक हर में, तो हम इनका भी हम समाकलन प्रतिस्थापन विधि से कर सकते हैं। गुणनफल में भी दिया जाए तो भी हम समाकलन प्रतिस्थापन विधि से कर सकते हैं। देखो ध्यान दें क्या करते हैं हम, एक इनमें से एक किसी फलन को अगर हम प्रतिस्थापन कर लें, जैसे हम मान लें कि अगर ये मान लें कि साइन एक्स बराबर टी है, क्या मान लें साइन एक्स बराबर टी, तो हम साइन एक्स बराबर अगर टी मानेंगे तो देखो ध्यान दें, अगर अगर यहां से हम एक किसी फलन का प्रतिस्थापन कर दें, एक फलन का प्रतिस्थापन कर दें, तो हम क्या करेंगे, अगर इसको हमने टी मान लिया, इसको हमने क्या मान लिया, टी मान लिया, तो अब हमें इसकी सापेक्षता भी बदलनी है, मतलब ये फलन हमारा टी में बदल जाएगा। तो अगर फलन टी में बदल जाएगा तो हमें फिर टी के सापेक्ष ही इसका समाकलन करना है, टी के सापेक्ष समाकलन करना है। तो हम क्या करेंगे, यहां पर साइन एक्स बराबर अगर टी मानेंगे तो इसका अवकलन करेंगे टी के सापेक्ष। क्या करेंगे, टी के सापेक्ष अवकलन करेंगे। तो साइन एक्स का अवकलन कितना लिखेंगे, कॉस एक्स लिखेंगे, और फिर एक्स का अवकलन टी के सापेक्ष dx over dt लिखेंगे। फिर टी का टी के सापेक्ष अवकलन एक होता ही है भैया, जिस जिसका समा अवकलन करना है उसी के सापेक्ष अगर अवकलन करना होता है तो उसको हम एक लिख लेते हैं। ठीक है, टी का टी के सापेक्ष अवकलन एक हो जाएगा। तो यहां से हम ऐसे भी इसको लिख सकते हैं, cos x into d x बराबर ये dt इधर पहुंचा दो तो बराबर में dt हो जाएगा। देखो ध्यान दें, इसको हम क्या लिख दें, इस पूरे को क्या लिख दें, cos x dx को हम dt लिख दें। यहां पर इसको हमने माना है t और इस पूरे को क्या लिख दें, dt लिख दें। तो अब देखिए ये सवाल हमारा t इंटू डी टी में बदल गया। जो सवाल ये दिया गया था वो सवाल अब t dt में बदल गया। अब t के सापेक्ष इस t का हमें समाकलन करना है तो क्या लिखेंगे, t एक पावर है, एक और जोड़ दें दो हो जाएगा, दो का ही भाग करना है, प्लस कांस्टेंट लिख दें, बस यही आंसर है। समझो t की वैल्यू हमें केवल लिखनी है, t की वैल्यू कितनी है, साइन एक्स, तो ये हो जाएगा साइन एक्स और इसका स्क्वायर कर दें तो साइन एक्स का स्क्वायर प्लस कांस्टेंट। अच्छा नहीं लग रहा, इसको ऐसे भी लिख दें एक बटे दो sine square x plus constant, ये आपकी ठीक है। ठीक है, तो इस टाइप के बच्चों यहां पर सवाल हमें मिलेंगे, जिसमें दो फलनों को हम यहां पर गुणनफल के रूप में भी सवाल हमें दिया जा सकता है, उनके भागफल के रूप में भी सवाल दिया जा सकता है। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर वीडियो लाइक ना किया हो तो भैया लाइक कर दें, चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो।